हेलो हरन व्लोग में आपका स्वागत है आज के वीडियो में गर पर बच्चों को आटिसम बच्चों को कैसा योगा कराते हैं देखेंगे जो बच्चे योगा करने के लिए जित पकड़ते हैं नहीं करते हैं उनके लिए बहुत यूसफुल रहेगा बच्चे नहीं करते हैं कोई के पैरंट्स लोग चोड़तेते हैं हमसे नहीं करा सकते हैं बच्चे नहीं करते हैं तो आप लेके आईएगा। बच्चे को ज़रूर प्रैक्टिस होेगा। करो हरन पहले दम सिंपल योगा कराईएगा ताकि बच्चे को मुश्किल ना हो फिर बच्चे अगर करने लग जाएंगे तो तोड़ा हाड योगा दे सकते हैं बच्चे नहीं करते हैं तो चोड़ना नहीं चाहिए बच्चे को सिंपल सिंपल पहले योगा कराईएगा अगर आप नहीं करा सकते हैं नहीं बच्चे कहां से करेंगे आप तोड़ा मतलब तोड़ा कराने से यह दो बच्चे भी उनको भी तोड़ा इंटरेस्ट आएगा करने के लिए तो आप चोड़ियेगा नहीं भी घर पर रहते बच्चे भार तो जाने सकते हैं तो घर पर थे चोट-चोट अएक्सजेस वगारा योगा वगार आ Destiny करा सकते हैं है यह मैंने मैंने स्वीडियो में आके मैंने बैठ कर जो योगा करते हैं वो कराये हैं कि सिटिंग योगा का ली कराएं इसमें कि एदम सिंपल सिंपल है योगा सब आप अराम से करा सकते हो बच्चे को बच्चे को मेहिना के फिजिकल एक्टिविटी देना बहुत ज़रूरी है बच्चों को बच्चे को ऐसे काम देते रहोगे तो बच्चे टाइड हो जाएंगे इसमें आके बच्चे का जो नींद भी अच्छा आएगा जो बच्चे हाइपर रहते हैं उनका हाइपर भी कम होएगा कंटिन्यू रहना चाहिए यो रोज एक पांस मिनाट ये दस मिनाट आप अपने बच्चों को दे सकते हो स्तरा योगा जो बच्चे हाइपर होते हो तो बिल्कुल करने नहीं मंगेंगे मैंने बहुत बच्चों को देखे हैं जो बच्चे बहुत हाइपर रहते हैं बिल्कुल एक भी योगा नहीं करने मंगेंगे बिल्कुल बंड नहीं करेंगे उनके पैरेंट्स बोलेंगे नहीं करता है बस जोड़ मैं बोल कर चोड़ देंगे ऐसा नई करना चाहिए its इस हाइपर होने से क्या ह изб्यों को बच्चे को थो शिखाने ही तो है न थोड़ करेंक प्रैक्टिस में लेकर आईए गा ही हइपर एक वड़ को रखें आप बच्चे का इस Cas नहीं करता है, बच्चे नहीं करते हैं, बच्चे नहीं करेंगे, हमी को सीकाना चाहिए, parents को भी कराना चाहिए, practice में लेके आना है, अभी मैंने एक तीन-चार साल पहले की बात है हरन बिल्कुल एक योगा भी नहीं करेगा अगर कराना है तो चार-पांच जन से पकड़ के कराते थे योगा इनके स्कूल में अभी अराम से कर लेता है कुछ भी बोलने से सुनता है करता है फॉलो करता है बुजांगा असना में शिरू पर उटा हुए रहे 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 बुजांगा असना में आके है रहे बिल्कुल हाथ ऐसे अब इतना अपना आप से करने लगता है बुजांगा असना सब यह दनुरास्णा अभी बिल्कुल करने ने मंगता था अभी अपने आप पैर पकड़ लेता हाथ लेता अच्छ से करने लगता है सीर उटाओ हरान ओके गूट चलो भी सीरे लेट जा पैर उटाओ दुसरे पैर भी उटाओ हरान गोड वेरी गोड अभी सर के पीछे लेकर आओ अब कभी भी योगा करते समय ना counting करना चाहिए बच्चे अभी बच्चे स्टार्टिंग करते हैं तो 1 से 5 तक का counting तोड़ा practice हो जाएक तो 1 से 10 तक इस तरह तोड़ा increase करते जाएका counting को फिर 1 से 20 तक का पैर उटाओ अरण उटाओ पैदम सीधे उटाना है अरण बच्चे नहीं कर जो जो करने के लिए मुस्किल होते हैं जो जो योगा करने के लिए आप थोड़ा सपोर्ट कीजेगा से बच्चे को प्रैक्टिस हो जागा तो बच्चे आपने यहाप कुद कर लेंगे पकल लो पैर को पकल लो हरान गुड़ वेरी गुड़ सर को उटाओ सर उटाओ हरान बस हो गया है हरन का योगा कम्प्लीट हरन सिदे पट जो शिदे पट जो पैर फोल्ड कर लो हाथ जोल लो बस योगा फिनेस ओम पोल देना ताओ ताओ ट्डशी आइर पोल ओम इंगा था हरन सिदे उटम्ट। थाओ झारो वडं गउट जो हर दिदेना दो टो आप जो आप एए बसक्रान सिदे पैर लो और आपकर गशल खर्ड़ आपकर दो आपकर लो झाल झाल झाल